नमस्कार दोस्तों, Neeru kitchen में आपका स्वागत है। आज आपके अपने Neeru kitchen में बन रहा है पालक वाली दाल। ये तो ठंडियों की जान होती है, वैसे हमेशा बनाया जा सकता है क्योंकि ठंडियाँ में हरी हरी साग सब्जियाँ मिलती हैं। तो हम लोग पालक दाल बनाना शुरू करते हैं। तो जिसके लिए हमने ये देखिए पालक के पत्तों को तोड़ के धुल के वॉश करके एकदम अच्छे से रख लिया और इसको हम एकदम महीन महीन सा कट कर लेंगे। तो देखिए ऐसे आपको महीन महीन कट करना है। तो सारे पालक के पत्तों को हम पहले कट कर लेंगे। ये बहुत दाल जो बनती है ना दोस्तों, बहुत जल्दी बनती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है और कई वैरायटी के दाल भी हम अपने घरों में यूज कर लेते हैं, बना लेते हैं और फ़ायदेमंद भी बहुत होता है क्योंकि हम पालक का यूज करते हैं। तो देखिए हम अपने पालक को पहले कट करेंगे और बस दाल को लेंगे और फटाफट सीटी दिलाएंगे कुकर में डाल के और हमारी दाल बन के तैयार। देखिए हमने पालक को कट कर लिया महीन महीन, देखिए चॉप कर लिया है सारे पालक को जितना मुझे डालना था। आप कम ज़्यादा भी रख सकते हो जितना पालक आपको डालना हो। अब मैं ले रही हूँ दाल, ये उड़द की दाल है, मैं इसी चम्मच से ले रही हूँ। देखिए दो चम्मच मैं उड़द की दाल ले रही हूँ। ये चार पांच लोगों के दाल बन रहा है, पांच लोग को आराम से आप खिला सकते हो, इतनी दाल रहती है। और मैं थोड़ा सा इसमें अरहर की दाल मिलाऊंगी, आधा जो हमारा ये चम्मच है उससे आधा चम्मच हम अरहर की दाल मिलाएंगे। और इसको मैंने धुल करके रख लिया है। अब लूँगी एक कुकर, फटाफट दाल को कुकर में डाल लूँगी। और पानी मेजरमेंट बना बताने के लिए मैं करती हूँ, जिससे ये मैं जो कटोरा ली हूँ ना, जिससे मैं मैंने दाल को धुला था, उसी कटोरे के हिसाब से मैं एक कटोरा पानी भर के पूरा ये देखिए दाल में डाल देंगे। और आप चाहें तो और भी पानी बढ़ा सकते हैं। और फिर फटाफट अपने पालक को दाल और पानी में मिक्स कर देंगे। देखिए जो कटे हुए मेरे साफ़ सुथरे पालक हैं उनको इसमें मिक्स कर देंगे। अब मैं थोड़ा सा पानी और बढ़ा रही हूँ। ये जान लीजिए दोस्तों कि ये पाँच छः लोग आराम से इसमें दाल खा सकते थे। ये थोड़ा सा पालक डालने के बाद पानी तो पालक छोड़ता है, लेकिन आप क्योंकि उड़द की दाल गाढ़ी होती है तो आप अपने अनुसार पानी बढ़ा घटा सकते भी हो। अगर आपको गाढ़ा लगेगा तो गर्म पानी करके भी डाल सकते हो। फिर मैं डाल रही हूँ भर के एक चम्मच हल्दी, नमक। नमक अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, खाने वाला नमक मैं डाल रही हूँ तो मैं एक चम्मच ही, छोटा चम्मच मेरा, मैं एक चम्मच ही इसमें नमक डाल रही हूँ भर के। और सबसे ज़रूरी चीज़, पालक दाल आप बना रहे हो तो सबसे, और उड़द वाली वो भी, तो उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ होती है हींग। तो हींग ज़रूर डालिएगा, हींग को स्किप मत करिएगा क्योंकि हींग ही तो पालक की दाल की जान होती है। तो फटाफट हींग डाल देते हैं और कुकर को बंद करके गैस पे चढ़ा के सीटी दिला देते हैं। तो मैंने तीन सीटी दिलाई थी दोस्तों और मेरी दाल एकदम देखिए पक पक के रेडी हो गई है। ये देखिए, तो मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और पुराने हैं तो लाइक और कमेंट करिएगा। और फटाफट दाल देखिए मेरी बन के तैयार हो गई। मैंने उसको एक भगोने में ट्रांसफ़र कर लिया। ये देखिए, अब इसको क्या करना है, इसको हम देंगे तड़का, क्योंकि उड़द वाली दाल वो भी पालक वाली, और बिना तड़के की तो मज़ा ही नहीं आएगा। तो हम बना इसका बनाना इसको शुरू करेंगे, इसकी तड़का बनाना। तो तड़के के लिए हमें क्या लेना है, हम इसको ढक करके एक तरफ रख देंगे। इधर लिया है मैंने लहसुन। लहसुन का आप अच्छा डालिएगा, ज़्यादा मतलब डालिएगा लहसुन की कलियाँ, क्योंकि लहसुन बहुत अच्छा लगता है पालक वाली दाल में उसका महक। तो हमने एक कलछुल को गैस पे चढ़ा दिया है। उधर लहसुन, मिर्च, टमाटर और हींग, ये सबको मैंने चॉप कर लिया है। टमाटर को चॉप अभी नहीं किया, मैं टमाटर डालूँ। टमाटर डालने से थोड़ा सा स्वाद और अच्छा आता है। बाकी आप टमाटर ना भी डालो, स्किप कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है। अब जब मेरा हो जाएगा कलछुल गरम तो हम उसमें डाल देंगे ऑयल। मैं इसमें सरसों के ऑयल से तड़का दे रही हूँ। ऑयल मेरा हीट हो गया तो मैंने उसमें डाल दिया कटे हुए पहले लहसुन डालना है आपको, फिर मिर्च डालना है। जब लहसुन और मिर्च थोड़े से मेरे ब्राउन हो जाएंगे तब हम उसमें डालेंगे हींग। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी फटाफट पालक वाली दाल बताइए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि कैसी दाल आपकी बनी थी। अब मैंने हींग को भी थोड़ा सा, हींग मैंने थोड़ा सा इसमें डाला है क्योंकि मैंने दाल में पहले हींग मात्रा में ज़्यादा डाल दिया है। तो अभी इन सबको पका कर फिर मैंने टमाटर को चॉप करके रख लिया था, तो मैं उस टमाटर को भी डाल दूँगी इसमें और थोड़ी देर टमाटर को सौटे करूँगी कि टमाटर हमारा थोड़ा सा गल जाए, क्योंकि दाल में जब हम इसको छौंकन को डालोंगे डालेंगे तो टमाटर गला रहेगा तभी खाने में अच्छा लगेगा, क्योंकि दोबारा तो दाल हम पका नहीं रहे हैं। गर्म कर सकते हैं लेकिन पकाएंगे नहीं क्योंकि दाल वाल तो सब पक चुकी है। तो फटाफट इसको हम चला चला के अच्छे से टमाटर को गला लेते हैं। ऐसे दोस्तों देखिए हमारा टमाटर गलना शुरू हो गया है। ये दाल बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों, अमेजिंग स्वाद रहता है। और मैंने जो मैं तो हफ्ते में एक दो दिन बना ही लेती हूँ और आप लोग भी बनाया करिए। ठंडियों में तो हरी सब्जियाँ इतनी पर्याप्त मात्रा में आती रहती हैं, इतनी साफ़ सुथरी आती हैं कि बनाना तो बनता बनता है। और देखिए मैं टमाटर को अच्छे से पहले धीमी, एकदम धीमी आंच में करके पकाइएगा आप, नहीं तो आपके लहसुन मिर्च ये सब जल जाएंगे। अब टमाटर जब तक नहीं गलेगा हम इस छौंकन को दाल में ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि टमाटर अगर गला नहीं रहेगा तो हमारी दाल उतनी स्वादिष्ट नहीं बनेगी। तो हम टमाटर को कलछुल में ही अच्छे से पहले गला लेते हैं, खूब खूब चला चला के देख रहे हैं। तो मैं चला चला के इसको अच्छे से गला ले रही हूँ। कलछुल से ही दबा दबा के देख भी रही हूँ कि गल गया है कि नहीं। जब ये अच्छे से गल जाएगा तब हम इसको अपनी दाल में छौंकेंगे इसको। तो दोस्तों मैं मेरा भी थोड़ा थोड़ा टमाटर इसमें जो है वो कम गुठलियाँ भी दिख रही हैं, अभी कम गला है, तो मैं थोड़ा सा इसको और हीट करती आऊँगी जिससे ये अच्छे से गल जाए।
बस और कुछ भी नहीं करना है। आप चाहो तो प्याज, लहसुन, मिर्च सब कुछ, करी पत्ते सबसे तड़का दे सकते हो, कढ़ाई में अच्छे से दे सकते हो, मैंने नहीं किया है। अब मैं दाल में अपने छौंकन को, मेरा छौंका एकदम रेडी हो गया, मैं डाल दे रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, और दाल हमारी अमेजिंग वाली बनके एकदम पालक दाल बनके एकदम तैयार हो गई है। देख रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से पालक दाल बनाइए और मैं नीरू आपसे नए रेसिपी के साथ फिर मिलती हूँ। बाय बाय दोस्तों।